जैसी करनी वैसी भरनी। जी हाँ, ये सब कुछ हम नहीं कह रहे हैं, आगे आप पूरा वीडियो देखिए और समझ जाइए। आपको बता दें कि पवन और खेसारी भोजपुरी के दो ऐसे नाम हैं जो आपस में हमेशा जुड़ ही जाते हैं, भले ही विवाद हो या एक दूसरे से ये मिले, खबरें बनती ही है। अब खेसारी लाल यादव के नेपाल वाला जो शो है, जिस तरह के में से उसमें हुड़दंगई हुई है, जिस तरह से उनमें कुर्सियां जलाई गई, गाड़ियां जलाई गई हैं, साथ ही स्टेज का जो हाल हुआ है ये किसी से छुपा नहीं है। अब ऐसे में पवन सिंह के जो फैन हैं वो खेसारी लाल यादव को कह रहे हैं जैसी करनी वैसी भरनी। आपको बता दें कई फैंस ने तो यहाँ ये तक लिख दिया है कि पवन सिंह ने तो अपने स्टेज शो में तुम्हारा नाम भी नहीं लिया, ऊपर से तुम दूसरे दिन आकर पवन सिंह को भद्दी भद्दी गालियाँ दिए, ये सब कुछ इसी वजह से हो रहा है। एक ने तो ये तक लिख दिया कि भगवान के दे, घर देर है अंधेर नहीं। तो आगे एक यूज़र ने ये कहा कि खेसारी बहुत उड़ रहे थे, अब बुता गए हैं। और तो और खेसारी के लिए आगे एक यूज़र लिखते हैं, पवन ने तो अपनी बातों से आग लगाई, यहाँ तो जनता ने ही आग लगा दी खेसारी के स्टेज शो में। यानी कि बहुत सारी ट्रोलिंग का शिकार भी हो रहे हैं खेसारी लाल यादव। जिस तरह से खेसारी के को टारगेट कर रहे हैं पवनसिंह के फैंस, उन्हें देखकर ये लग रहा है कि ये विवाद आगे भी चलेगा, क्योंकि जैसे ही कोई भी वीडियो अपलोड किया जा रहा है खेसारी की तरफ से तो सभी ये बता रहे हैं कि खेसारी को पहले से सब कुछ पता था। क्या कहेंगे आप हमारे इस वीडियो के बारे में? कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। क्या पवनसिंह के फैंस ये जो कर रहे हैं खेसारीलालयादव को ट्रोल, वो सही कर रहे हैं, ये भी बताइए। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।